अस्सलाम वालेकुम I hope you guys are doing well. So आज वीडियो का टाइटल देख लिया होगा और आपने समझ भी लिया होगा कि आज अपने बालों का मैं थोड़ा मरम्मत करने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं कि क्या करना है। तो यहाँ हमें अपने घर पे हेयर केराटिन करना है अगर, तो उसके लिए यूज़ करना है फ्लैक्स सीड्स, वो भी दो चम्मच, राइस वो भी दो चम्मच। राइस आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही साथ हमें एलोवेरा जेल की ज़रूरत है। एलोवेरा जेल जो है वो वन टेबल स्पून यूज़ करना है। तो चलिए देखते हैं कि आप इसे कैसे बनाना है। तो बस यही तीन इंग्रेडिएंट्स हैं और जिसका यूज़ करना है। सो, हमने यहाँ एक बर्तन लिया है जिसमें हमने चार बड़े गिलास पानी ऐड किया है। साथ ही साथ अब हमारे पास जो फ्लैक्स सीड्स है उसे ऐड करना है और उसे अब बस बॉईल करना है। और फ्लैक्स सीड्स के बेनिफिट तो ऑलमोस्ट सबको पता है क्योंकि इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड होते हैं, साथ ही साथ इसमें विटामिन बी, विटामिन सी होती है जो कि आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है और they have the power to reduce hair fall and increase hair growth, making hair stronger. और इसके बेनिफिट तो खैर बहुत ही ज़्यादा है जिसके बारे में मैंने आपको ऑलमोस्ट बता दिया है। तो आप देख सकते हैं फ्लैक्ससीड अभी बॉईल होना स्टार्ट हो गया है और बस इसे अब बॉईल होने दें और इसे बस आप चेक करते रहें क्योंकि बहुत ज़्यादा हमें इसे ड्राई ड्राई बिल्कुल नहीं करना है। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से उबल रहा है। सो, जब तक ये उबल रहा है तब तक कुछ बातें हो जाएं। तो चलिए मैं अपना एक्सपीरियंस ही आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। तो मेरे बाल बहुत अच्छे थे बट दुबई का एक इशू है कि यहाँ हेयर फॉल की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो उसके लिए मैं क्या करती थी, नॉर्मली मैं बिसलरी वाटर ही यूज़ कर लेती थी, बट अभी हमने अपना शावर कैप भी चेंज कर लिया है जिसकी वजह से बहुत अच्छा हमारा पानी आ रहा है, एक फ़िल्टर होकर के आता है। तो हमारे बालों में बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल आ गया है हेयर फॉलिंग का। बट फिर भी एक ड्राइनेस थी और बहुत ज़्यादा मतलब डैंड्रफ का इशू हो रहा था। तो जब से मैंने इसे यूज़ किया तब से मेरे बाल में ये सब चीज़ों की प्रॉब्लम ख़त्म हो चुकी है और बहुत अच्छा शाइन आ गया है। तो आप देख सकते हैं कि ये ऑलमोस्ट डन हो गया है और बस अब हमें इसे कुछ देर के बाद बंद कर देना है और ठंडा होने के लिए रख देना है। और जैसे ये ठंडा हो जाए तो आप इसे बस छन्नी में छाने बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि ये पूरी तरीके से बेकार कर देता है। तो आप बिल्कुल भी ये कर ना करें। मैंने तो करने की कोशिश की, फिर मैंने बस वापस रख दिया वापस बर्तन में और उसके बाद फिर बस एक मलमल या कॉटन का जो कपड़ा होता है उसका यूज़ किया और उसमें बहुत ही इजीली तरीके से ये निकल जाता है, बहुत अच्छे तरीके से ये छन जाता है। तो बस आप भी यही करें, छन्नी में बिल्कुल भी ना करें काम।
सो फाइनली मिशन सक्सेसफुल हुआ और मैंने इसे अच्छे तरीके से छान लिया है और अब हमें इसमें ऐड करना है राइस। राइस बॉइल्ड राइस हमें यूज़ करना है और उसे बस बॉईल करके ठंडा कर लें और दो चम्मच इसमें ऐड करना है और इसे फाइन पेस्ट बनाना है। पेस्ट बन जाएगा तो आप इसमें फिर one tablespoon aloe vera gel भी ऐड कर लें और ऐड करने के बाद उसे भी अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। बस इतना ही है और उसके बाद आपको एक चीज़ मैं ज़रूर बताना चाहूँगी कि राइस से रिलेटेड जो भी आप मास्क बनाते हो उसे 18 घंटे के बाद बिल्कुल भी यूज़ ना करें, क्योंकि वो हार्मफुल होता है स्किन के लिए और उसमें एक बैक्टीरिया भी बन जाते हैं तो प्लीज़ ऐसा ना करें। ओवरनाइट आप बना करके रख सकते हैं, बट उससे ज़्यादा भी बिल्कुल भी स्टोर ना करें। और इसके बेनिफिट जो होते हैं, बेनिफिट तो इस तरीके से हैं कि आपके बालों को बहुत अच्छे तरीके से एक स्ट्रॉन्ग एक वॉल्यूम देता है, प्लस आपके बालों के जो टूटे फूटे जो बाल होते हैं उसे रिपेयर करता है, आपके बालों को शाइन देता है, प्लस आपके स्कैल्प के जो पीएच वैल्यू होता है उसे बैलेंस करता है। तो ये सब इसके फ़ायदे भी हैं। तो बस अब हम इसे अच्छे तरीके से मिला लेते हैं, पेस्ट बना लेते हैं और देखिए बहुत अच्छा बन गया है। और अब हमें जाना है सेकंड स्टेप पे। सेकंड स्टेप इसका ये है कि आपको एक टॉवल लेना है जिसको हल्का सा गुनगुने पानी में डिप करके निचोड़ लें और अपने बालों पे लपेट लें ताकि आपके बालों के और स्कैल्प के जो पोर होते हैं वो अच्छे तरीके से खुल जाए और जब आप इसे लगाएं तो बहुत अच्छा रिजल्ट आए। आप देख सकते हैं ये मेरा प्रेजेंट हेयर है और उसके बाद मेरा आफ्टर वॉश मेरा हेयर है, तो आप कंपेयर खुद कर लें और आप देख सकते हैं दोनों में डिफरेंस। तो प्लीज़ आप भी इसे यूज़ करें और आप इस बेनिफिट्स का आनंद उठाएं और प्लीज़ मुझे बताएं कि इसका क्या रिज़ल्ट आया, ताकि मैं आपके साथ और भी चीज़ें शेयर करूं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआओं की गुजारिश।